बिहार की एक मुख्य खबर, एक बहुत ज़रूरी खबर और उस पर पूरा सियासी समीकरण लेकर ये वीडियो आपके सामने होगा। लेकिन अगर आपने अब तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर मत कीजिए, क्योंकि बहुत ज़रूरी है उन खबरों का आप तक पहुंचना जिसके जरिए आप ये समझ पाएंगे कि देश और दुनिया में क्या हो रहा है और कौन सी खबर आपके लिए बेहद ज़रूरी है। ज़रूर बताइएगा कॉमेंट बॉक्स पे कॉमेंट करके, लेकिन उससे पहले हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। ज़रूर सब्सक्राइब करिए ताकि हर खबर आप तक वक्त पर पहुंच सके। बहरहाल बिहार के नवादा का जिक्र करेंगे क्योंकि यहां पर मायावती काफी एक्टिव हैं। अखिलेश तेजस्वी क्या राजनीतिक हथियार बनाएंगे, ये बहुत बड़ा सवाल है। दरअसल बिहार का नवादा इस वक्त दलितों पर अत्याचार की आग में धधक रहा है और इससे पहले उत्तर प्रदेश के रायबरेली में भी एक ऐसी ही घटना सामने आई जिसपे दबंगों ने अहम की लड़ाई में एक युवक से अपने जूते चटवाए। यानी कि आज जब हम ये कहते हैं कि हम पाताल से लेकर अंतरिक्ष की दुनिया में पहुंच गए हैं, तो जमीन पर इस तरह की तस्वीर भी दिल को जख्मी करती है। अब इन घटनाओं पर सियासत, जो कि अमूमन हर बार होती है, इस बार भी तेज हो गई है। बिहार में Tejaswi Yadav और UP में Akhilesh Yadav इसे BJP के खिलाफ बहुत बड़ा राजनीतिक हथियार बना सकते हैं। वैसे भी विपक्ष को एक मुद्दा चाहिए होता है और जाहिर सी बात है उस मुद्दे पर सरकार को घेरना उसके दायित्व में भी आता है, ताकि इस तरह की ये जो पूरे राजनीतिक समीकरण जो है वो सिर्फ एक मुद्दे के तौर पर ना हो। बहरहाल कांग्रेस भी इसे एक मुद्दे के तौर पर ले सकती है और हाथ में ले भी लिया है, हाथों हाथ लपक लिया है। दलित राजनीति के लिए पहचाने जाने वाली मायावती भी इस मुद्दे पर अब कहां पीछे रहने वाली थी। वो भी जानती है कि इसी आधार पर एक बड़ा वोट बैंक हमेशा से उनके पास रहा है, वो भी एक्टिव हो गई हैं। बहुत टाइम से सियासत में इतनी एक्टिव मायावती हालांकि नजर नहीं आ रही थी, लेकिन अब इस मुद्दे को लेकर वो एक्टिव मोड पर आ गई हैं। बहरहाल UP में इस वक्त योगी आदित्यनाथ की सरकार है और वहीं एनडीए गठबंधन के तहत बिहार BJP बिहार में nitish kumar की लीडरशिप में डबल इंजन सरकार होने का दम भी भरती है। विकास और हिंदुत्व को विपक्ष के खिलाफ हथियार के तौर में इस्तेमाल करने वाली BJP का एजेंडा साफ है। हिंदू समाज जात पात से ऊपर उठकर एकजुट रहे। बीते लोकसभा चुनाव में BJP की इस पूरी रणनीति को आपने यहां पर देखा भी है कि किस तरह से इसी थ्योरी पर UP में Akhilesh Yadav और मायावती और दूसरे राज्यों में कांग्रेस ने जबरदस्त यहां पर अपना एक खड़ा मुकाबला दिया और कहीं ना कहीं एक चोट भी पहुंचाई। विपक्ष लोगों के मन में ये नैरेटिव सेट करने में कामयाब जरूर रहा है कि BJP 400 पार का नारा देकर संविधान बदलने की फिराक में है। सबसे बड़ा मुद्दा अगर देखा जाए तो संविधान बदलने को लेकर विपक्ष का एक एक जो नेता रहा, जो स्टार प्रचारक रहे, जो जनप्रतिनिधि रहे, वो जनता के बीच में गए कि संविधान बदला जाएगा, संविधान की रूपरेखा बदल जाएगी। हालांकि BJP बार बार ये साफ करती रही कि मकसद संविधान को बदलना नहीं है, मकसद है हर किसी को समानता की उस कतार में लाना जो कि बेहद जरूरी है। बहरहाल यही वजह है कि दलित और महादलित वर्ग ने दूसरे यानी कि अन्य दलों को जमकर वोट दिए, इसमें भी कोई दो राय नहीं।
400 पार का दम भरने वाली BJP महज एकजुट होकर कहा जा सकता है सरकार तो उसने बनाई, लेकिन पूर्ण बहुमत नहीं आ पाई, 240 पर सिमट गई और अपने दम पर सरकार यहां पर वो पूर्ण रूप से नहीं बना पाई। अब इस पूरे मामले को लेकर कांग्रेस ने निशाना साधा। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने नवादा में कई लोगों के घरों को आग लगाए जाने की घटना पर सीएम nitish kumar पर जमकर निशाना साधा। सोशल प्लेटफॉर्म एक्स पर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि बिहार के नवादा में महादलित टोला पर दबंगों का आतंक एनडीए की डबल इंजन सरकार के जंगल राज का एक और प्रमाण है, ये कहा गया। बेहद निंदनीय है कि करीब 100 दलित घरों में आग लगाई गई। आप समझिए किस तरह से 100 दलित इसका शिकार यहां पर होते हैं, उनके घरों में आग लगा दी जाती है, गोलीबारी की जाती है और रात के अंधेरे में गरीब परिवारों का सब कुछ, सब कुछ जो उनके पास होता है वो छीन लिया जाता है। प्रधानमंत्री मोदी हमेशा की तरह मौन है। नीतीश जी सत्ता के लोभ में बेफिक्र है और एनडीए की सहयोगी पार्टियों के मुंह में दही जम गया है, ये उनकी तरफ से कहा गया, मल्लिकार्जुन खड़गे की तरफ से ये सोशल प्लेटफॉर्म एक्स पर कहा गया। वहीं Tejaswi Yadav ने पीएम और नीतीश को घेरा, कैसे ये भी बताते हैं। नवादा की घटना पर Tejaswi Yadav ने एक्स पर पोस्ट किया और कहा कि महाजंगल राज, ये कोट किया है, महाजंगल राज, महादानव राज भी कोट किया, महाराक्षस राज भी कोट किया है। नवादा में दलितों के 100 से ज्यादा घरों में आग लगाई गई। नरेंद्र मोदी और nitish kumar के राज में बिहार में आग ही आग। मुख्यमंत्री nitish kumar बेफिक्र, एनडीए के सहयोगी दल बेखबर, गरीब जले मरे इन्हें क्या, प्रश्न चिन्ह। दलितों पर अत्याचार बर्दाश्त नहीं होगा। कुछ इस तरह से सीधे ये कटाक्ष नहीं किया गया, हमला किया गया। अब मायावती भी पीछे नहीं रही। बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने बिहार के इस घटना पर कहा, बिहार के नवादा में दबंगों द्वारा गरीब दलितों के काफी घरों को जलाकर राख करके उनका जीवन उजाड़ देने की घटना अति दुखद व गंभीर। सरकार दोषियों के खिलाफ सख्त कानू-, कानूनी कार्रवाई करने के साथ ही पीड़ितों को पुनः बसाने की व्यवस्था के लिए पूरी आर्थिक मदद भी करे। तो देखिए, हर राजनीतिक दल यहां पर सामने आया और मायावती बीएसपी सुप्रीमो जो एक्टिव नजर नहीं आ रही थी वो भी एक्टिव नजर आई। हालांकि अपनी तरफ से हम कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन इतना जरूर कहेंगे कि बेहद दुखद घटना रही, गंभीर घटना रही। चाहे वो किसी भी जात के होते, अगर किसी के घर को इस तरह से उजाड़ दिया जाता है तो ये गलत है। तो जरूरी है सियासत ना होकर एकजुट सियासी तस्वीर वो नजर आनी चाहिए जहां पर इंसाफ मिल सके, न्याय मिल सके और जिन्होंने जो किया है, जो दोषी है, उन्हें उनकी करनी की सजा जरूर मिले।